Dear students, Damodar valley corporation की तरफ से एक नया नोटिफिकेशन आया है जो कि डिप्लोमा होल्डर्स के लिए है, जूनियर इंजीनियर की पोस्ट है। चलिए देखते हैं क्या इस नोटिफिकेशन में क्या कुछ आपके लिए क्राइटेरिया दिए हुए हैं, क्या नंबर ऑफ वैकेंसीज होने वाली है, क्या फॉर्म फिल करने की डेट है, क्या क्लोजिंग डेट है, इस क्या और क्या पैटर्न आपका एग्जाम का इसमें होने वाला है। तो चलिए देखते हैं बेटा, damodar valley corporation जो कि एक आप कह सकते हैं एक पीएसयू है, ठीक है, और ये आपका ministry of power government of India के अंदर आता है, जो कि आप अगर जानते होंगे दामोदर जो आपकी रिवर है उस पर जो प्रोजेक्ट बने हुए हैं वो उसके लिए मेनली जो बॉडी थी वो damodar valley corporation थी। और अब आज की डेट में ये बहुत सारी चीज़ों पे, थर्मल पे और अदर जैसे सोलर हो गया, इन सारे रिन्यूएबल सोर्सेज पे भी ये लोग काम कर रहे हैं, ठीक है। तो चलिए देखते हैं क्या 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 कुछ यहाँ पे हमारे लिए है देखने के लिए। चलिए सबसे पहली बात है बेटा कि ये जो नोटिफिकेशन है 1 मई 2023 को आया था, लेकिन इसको फॉर्म फिलअप की डेट है, फॉर्म फॉर्म जो फिलअप किए जा रहे हैं वो कल शाम से 5 मई से शुरू हो चुके हैं, ठीक है। आज आपका 6 तारीख है, 6 मई है, कल से आपका शुरू हो चुका था, ठीक है। चलिए देखते हैं क्या नंबर ऑफ वैकेंसीज है वो पहले देख लेते हैं। देखिए यहाँ पे जो अगर आप देखेंगे नंबर ऑफ वैकेंसीज की लिस्ट में, तो यहाँ पे जूनियर इंजीनियर जो Mechanical यहाँ पे आपको दिया हुआ है, ठीक है, जूनियर इंजीनियर ग्रेड 2 की पोस्ट है, Mechanical है, ठीक है, जूनियर इंजीनियर ग्रेड 2 जो कि जेई लेवल की पोस्ट है, लेवल 6 की जॉब है। यहाँ पे आप देख सकते हैं लेवल 6 की आपकी जॉब है और पे स्केल 35,400 से 1,12,400 के बीच में आपका है। यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो Mechanical के लिए 10 नंबर ऑफ टोटल पोस्ट है,
इससे पहले क्या हुआ माइक कट रही है आपकी आवाज़? नहीं, आप कंटिन्यू करो।
ठीक है बच्चों। तो 10 नंबर ऑफ पोस्ट आपकी Mechanical के लिए, जिसमें से 4 यूआर की है, 2 ओबीसी की है, एक एससी की है and 2 seats are for ST and 1 for EWS, ठीक है। तो टोटल आपकी 10 नंबर ऑफ सीट्स है। अगर आप अपर एज लिमिट की बात करेंगे तो 28 इयर्स की अपर एज लिमिट है। साथ ही जो, जो ये यूआर के लिए है, बाकी जो भी आपके government India, government of India के आपके गाइडलाइंस है उसके हिसाब से एज रिलैक्सेशन यहाँ पे दिया गया है, ठीक है। अगर आप इलेक्ट्रिकल की बात करेंगे तो इलेक्ट्रिकल में 10 नंबर ऑफ सीट्स है, वहीं आप सी एंड आई में 10 नंबर ऑफ सीट्स है, सिविल में 5 है, कम्युनिकेशन में आपके 5 नंबर ऑफ सीट्स है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं और क्या-क्या चीजें हमारे पास दी गई है। यहाँ पे अगर आप देखेंगे बच्चों, ये है आपका क्वालिफिकेशन, ठीक है। क्वालिफिकेशन की अगर हम बात करें तो जूनियर इंजीनियर जो Mechanical है जेई 1, ठीक है, इसके लिए आपके लिए 3 इयर्स फुल टाइम डिप्लोमा आपका मांगा गया है इंजीनियरिंग इन टेक्नोलॉजी का, ठीक है, इन Mechanical इंजीनियरिंग, ठीक है, Mechanical इंजीनियरिंग का आपका डिप्लोमा यहाँ पे इन्होंने मांगा है। आपका 3 साल का डिप्लोमा आपका होना चाहिए, 3 इयर्स फुल टाइम आपका डिप्लोमा यहाँ पे होना चाहिए, ठीक है। और साथ ही साथ इन्होंने मार्क्स का क्राइटेरिया दे रखा है कि आपके not less than 65 marks, मतलब 65% से आपके कम नहीं होनी चाहिए। और ये जो आप काउंट करेंगे ये आप क्या करेंगे, एवरेज करेंगे। ऐसा नहीं है कि आप किसी पर्टिकुलर सेमेस्टर को वेटेज ज़्यादा दे रहे हैं, नहीं, जितने भी सेमेस्टर हैं उनका आप एवरेज लेंगे। Taking average of all semesters irrespective of weightage given to any particular semester या year by the institute university, ठीक है। तो एवरेज आपके 65% मार्क्स आपके होने चाहिए यहाँ पे, ठीक है। डिप्लोमा होल्डर्स के लिए only diploma holders can apply for this post, जिनके पास 3 इयर्स फुल टाइम डिप्लोमा यहाँ पे आकर मांगा गया है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं आगे क्या कुछ इन्होंने यहाँ पे दिया है। अपर एज लिमिट की अगर बात करें बच्चों तो अपर एज लिमिट मैंने ऊपर भी जैसे डिस्कस किया 28 इयर्स अपर एज लिमिट इनको ने दी रखी है, लेकिन वो 28 इयर्स है as on closing date of online application, मतलब जो ऑनलाइन एप्लीकेशन की जो क्लोजिंग डेट है जो हम अभी डिस्कस करने वाले हैं जो कि 26 मई है, उस तब उस डेट तक आप 28 इयर्स के होने चाहिए, नॉट मोर देन दैट, ठीक है। 28 से ज़्यादा आपकी एज नहीं होनी चाहिए, ठीक है। बाकी जो रिलैक्सेशन है वो आपके दिए गए हैं, वो आप हम देखेंगे अभी, ठीक है। आगे देखते हैं, ये आपके रिलैक्सेशन है अलग अलग कैटेगरी के हिसाब से यहाँ पे रिलैक्सेशन पूरा यहाँ पे प्रोवाइड कराया गया है, ठीक है। चलिए आगे क्या है देखते हैं क्या कुछ आगे हमारे पास यहाँ पे है। कुछ इंपॉर्टेंट चीजें हैं बेटा, ठीक है। सिलेक्शन प्रोसेस की अगर हम बात करें यहाँ पे तो सिलेक्शन प्रोसेस बेटा आपका सीबीटी बेस्ड होने वाला है, कंप्यूटर, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट आपका होने वाला है सीबीटी यहाँ पे, और उसी सीबीटी के बेस पे आपकी जो है मेरिट लगेगी और उसी के बेस पे आपका कंप्लीटली पूरा सिलेक्शन होने वाला है। जो रिटन टेस्ट सीबीटी आपका होगा वो आपका ऑब्जेक्टिव टाइप का होगा बच्चों, ठीक है। ऑब्जेक्टिव टाइप, एमसीक्यू टाइप जो हम देते ही हैं, ठीक है। और ये आपका होगा बच्चा 2 आवर्स ड्यूरेशन का ये आपका होने वाला है, 2 घंटे का ये आपका होने वाला है, ठीक है। आगे देखते हैं पार्ट 1 इसमें क्या आएगा, जो पेपर आपका होगा टू घं-, 2 घंटे का, इसमें पार्ट 1 में आपका क्या आएगा, जनरल एप्टीट्यूड टेस्ट जीएटी नाम से है। यहाँ पे बेसिकली कुछ नहीं है, इन्होंने क्लियरली दिया हुआ है, वोकैबुलरी, वर्बल कंप्रीहेंशन है, quantitative aptitude, reasoning ability, data sufficiency, interpretation है, न्यूमेरिकल एबिलिटी है। मतलब यहाँ पे इंग्लिश आपके पास आने वाली है, रीजनिंग एंड क्वांट आपके पास आने वाला है। पार्ट 2 में अगर देखेंगे तो पार्ट 2 में आपका टेक्निकल नॉलेज टेस्ट है, टीकेटी, जो कि आपका पूरा जो भी आपका फील्ड है, जैसे आप Mechanical से हैं तो आपके पास Mechanical के ही सारे जो टेक्निकल आपका जो सब्जेक्ट है उसके आपके पास क्वेश्चन यहाँ पे आने वाले हैं, ठीक है। ब्रीफ सिलेबस, यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट चीज इन्होंने लिखी है कि जो ब्रीफ सिलेबस है वो और नंबर ऑफ क्वेश्चंस कितने होने वाले हैं एग्जाम में, सीबीटी क्वेश्चन फॉर्मेट क्या है, and whether there will be any negative marking और नॉट, ये सारी चीजें will be notified later in DVC website, Damodar Valley Corporation की वेबसाइट पे ये सारी चीजें आपको बाद में इन्फॉर्म की जाएगी। आपका ब्रीफ सिलेबस क्या होगा, कौन कौन से सब्जेक्ट से आपके पास क्वेश्चन आने वाले हैं, या number of total number of questions क्या आने वाला है, टेक्निकल या नॉन टेक्निकल का क्या आपका वेटेज रहने वाला है, वो सारी चीजें बाद में आपको बता दी जाएगी, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चों कि अगर आप बात करेंगे कि क्वालिफाइंग मार्क्स की, मतलब अगर आप जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस से हैं तो आपको 50% of total marks each part, each part में आपको 50%, पार्ट वन में 50%, पार्ट टू में 50% मार्क्स आपको अटेन करने होंगे, तभी आप क्वालिफाई माना जाओगे। और जो बच्चे 50% से ऊपर मार्क्स अटेन करेंगे उनकी उसके बाद लगेगी मेरिट, फिर मेरिट डिसाइड होगी कि कौन से बच्चे फाइनल लिस्ट में उनमें से आने वाले हैं, ठीक है। चलिए, और S C S T P W B D के लिए 40% टोटल मार्क्स इसमें ईच पेपर में, ध्यान रखना ये ईच पेपर में है, कंप्लीट नहीं है। पार्ट वन में 50% आपके होने चाहिए, पार्ट टू में भी आपके 50% मार्क्स होने चाहिए, ठीक है। बेटा कॉन्ट्रेक्चुअल बेस पे नहीं है, this is a permanent job. बेटा Permanent Job है ये, जी जूनियर इंजीनियर की damodar valley corporation में Permanent Job आपकी होने वाली है, कॉन्ट्रेक्चुअल बेसिस पे ये नहीं है, Permanent Job है आपकी। चलिए आगे देखते हैं आगे क्या कुछ इन्होंने यहां पे हमें दे रखा है नोटिफिकेशन में, ठीक है। ये देखिए थोड़ा सिलेबस के बारे में थोड़ा सा दिया है, लेकिन ब्रीफ उसने नहीं दिया है यहाँ पे, मतलब बहुत ही बहुत ही कम इन्होंने इसके बारे में बताया है जनरल एप्टीट्यूड टेस्ट में कि ये सारी चीज़ें मतलब जो जनरल आपकी होनी चाहिए, ठीक है। यहाँ पे नॉलेज, टेक्निकल नॉलेज में बस यही बताया गया है कि डिप्लोमा लेवल का बस जो पेपर आपका होगा, ऑब्वियसली डिप्लोमा लेवल की पोस्ट है तो एग्जाम आपका जो होगा वो डिप्लोमा लेवल का होगा, ठीक है। तो सीबीटी में जो क्वेश्चन टेक्निकल से पूछे जाएंगे वो डिप्लोमा लेवल के होंगे। चलिए आगे देखते हैं, आपको जो एप्लीकेशन फीस है बेटा, आपको एप्लीकेशन फीस 300 रुपीज़ पे करनी पड़ेगी जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस को, और बाकी जो कैटेगरीज हैं and they S C S T P W B D and ex serviceman, ये सारे जो है एंड डीवीसी जो डिपार्टमेंटल कैंडिडेट हैं उनके लिए देयर फीस इज एग्जेम्प्टेड, ठीक है। आगे देखते हैं आगे क्या कुछ यहाँ पे दिया हुआ है। यहाँ पे इंपॉर्टेंट बात यह है बेटा कि फीस पेमेंट के यहाँ पे दो ऑप्शंस आपको मिलेंगे। एक ऑप्शन आपको मिलेगा एसबीआई कलेक्ट का ऑप्शन मिलेगा, ठीक है, जहां से आप फीस, ये आपने स्टेप लिखे हुए हैं कि यहाँ पे आपको इस वेबसाइट पे जाना, ऑनलाइन एसबीआई यहाँ पे जाना है, आपको पीएसयू सेलेक्ट करना है वहाँ पे, और वहाँ पे स्टेट आपको वेस्ट बंगाल सेलेक्ट करना है, क्योंकि जो damodar valley corporation है इसके जो वर्क जो एरिया है, मेन जो एरिया है जहाँ पे इसके प्रोजेक्ट चल रहे हैं वो आपके वेस्ट बंगाल एंड झारखंड में ही आपको देखने को मिलेंगे। तो इसलिए स्टेट जो है आप इसका हेडक्वार्टर कोलकाता में, तो स्टेट वेस्ट बंगाल आपको लिखना है। स्टेप फोर में क्या है, select the name of PSU as Damodar Valley Corporation, ठीक है, इस तरह से, और fill all details and proceed towards the payment of 300 rupees, इस तरह से आप एसबीआई कलेक्ट से यहां पे कर सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट है बेटा वो ये है कि आप यहाँ पे देख सकते हैं इनका एक दूसरा गेटवे, पेमेंट जो गेटवे इनका अलग से है एसबीआई कलेक्ट के अलावा, उससे भी आप ऑनलाइन पेमेंट कर सकते हैं, लेकिन वो आपका सिर्फ और सिर्फ 10 मई तक ही आपका यहाँ पे इससे कर सकते हैं, अदरवाइज आपका जो एसबीआई कलेक्ट है वहां से आप 26 तारीख तक कर सकते हैं, ठीक है। 26 ऑफ मई जो लास्ट डेट है वहां तक आप कर सकते हैं। यहाँ पे इन्होंने लिखा last date for payment of the application is 26 of May 2023, ठीक है। 300 रुपीज की फीस है, ये आपको जमा करनी होगी, ठीक है।
ये आपका पे मैट्रिक्स दिया है जो कि लेवल सिक्स की आपकी जॉब है और आपको यहाँ पे बहुत सारी जो पर्क्स हैं वो बहुत ही बढ़िया है बेटा। जो पर्क इसमें मिलने वाले, अलाउंसेस मिलने वाले बहुत ही ज़बरदस्त हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि क्या आपको यहाँ पे दिख रहा है कि कंपनसेशन पैकेज इंक्लूड, इसमें बेसिक पे है, सेंट्रल डियरनेस अलाउंस आपको मिलेगा क्योंकि ये सेंट्रल गवर्नमेंट की जॉब है, पीएसयू है, ठीक है। इसके अलावा मेडिकल रिइंबर्समेंट मिलेगा, लीव ट्रैवल अलाउंस मिलेगा, एनपीएस न्यू पेंशन स्कीम मिलेगी, conveyance allowance, leave encashment and HRA, ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे मिलने वाली है, ठीक है। तो बहुत सारे इसमें बेनिफिट्स है बच्चों, बहुत ही मतलब बेहतरीन आप कह सकते हैं। डिप्लोमा लेवल पे जो हम चाहते हैं, जो पीएसयू में जो हम जेई लेवल की जो जॉब चाहते हैं वो बिल्कुल यहाँ पे है, आपको मिलने वाली है, ठीक है। यहाँ पे कुछ बॉन्ड भी भरा जाएगा, अगर आप सेलेक्ट होते हैं तो आप यहाँ पे तीन साल का यहाँ पे बॉन्ड भरा जाएगा आपके लिए, ठीक है। वो कोई इश्यू नहीं है, अगर सिलेक्शन हो जाता है तो फिर बॉन्ड भरने में, क्योंकि हर पीएसयू आपकी डेट में आपके लिए बॉन्ड मांगता है, ठीक है। अब जो इंपॉर्टेंट आगे है और क्या है देखते हैं आगे, बाकी इंफॉर्मेशन आप देख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। आगे देखते हैं आगे आपके पास क्या क्या चीज़ें यहाँ पे होने वाली है, ठीक है। बाकी ये सारी चीज़ें आपके पास दे रखी है कि जो डेट ऑफ बर्थ है टेंथ जो होता है टेंथ क्लास के हिसाब से होती है, ठीक है। ये सारी चीज़ें आप डिटेल नोटिफिकेशन में देख सकते हैं, ठीक है, कोई इश्यू नहीं है। यहाँ पे दे रखा है मोड ऑफ ऑनलाइन एप्लीकेशन का दे रखा है, ठीक है। आगे देखते हैं क्या क्या चीज़ें और यहाँ पे दी हुई है, ठीक है। इंफॉर्मेशन टू बी केप्ट, हाँ देखिए बेटा जो इंपॉर्टेंट यहाँ पे इंफॉर्मेशन कुछ दी गई है आपको वो ये है अब कि ये आपकी सारी डेट्स हैं आपकी, ठीक है। ये आपकी यहाँ पे सारी डेट्स इन्होंने दी हुई है, ठीक है। आपको क्या है W W dot dot D V C dot G O V dot in पे जाना है, करियर पे जाना है, वहाँ पे फिर रिक्रूटमेंट पे जाना है, वहाँ पे आपको अप्लाई का लिंक आ जाएगा। लास्ट डेट जो अप्लाई करने की ट्वेंटी सिक्स ऑफ मई दो हज़ार तेईस आपकी है, ठीक है। और आपको सिर्फ ऑनलाइन मोड से ही अप्लाई करना है। ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे क्लियरली दी गई है। कमेंसमेंट ऑफ मतलब पाँच पाँच दो हज़ार तेईस से दस पी एम ऑनवर्ड से शुरू हो चुका है आपका एप्लीकेशन फॉर्म भरना और लास्ट डेट आपकी छब्बीस पाँच दो हज़ार तेईस आपकी रहने वाली है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पे इन्होंने दे रखी है। तो आप तुरंत लास्ट डेट का वेट ना करते हुए आपको बिल्कुल तुरंत इसका फॉर्म भर देना है, क्योंकि बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी है। आजकल आपने और भी बहुत सारे एग्जाम्स के लिए फॉर्म भरा है, बार्क के लिए बार्क का आया है आपका, सेल का आया है और आईएसआरओ का आया है, तो आप सारी एग्जाम की तैयारी कर रहे होंगे, तो डेफिनेटली आपको इस एग्जाम को भी भरना है, ठीक है। टेन नंबर ऑफ सीट्स है, कोई दिक्कत नहीं है, आपको इसको भी भरना है और बढ़िया से सारे एग्जाम्स को एक तरफ से आपको लाइन से आपके क्रैक होने चाहिए सारे के सारे एग्जाम, ठीक है।
बच्चा पूछ रहा सर सिलेबस क्या है? बेटा सिलेबस का अभी इन्होंने क्लियरली मेंशन नहीं किया है, बस ये है कि टेक्निकल और नॉन टेक दोनों आपके पोर्शन यहाँ पे होने होने, ठीक है। लेकिन इन्होंने ब्रीफ क्या सिलेबस होने वाला है, क्या नंबर ऑफ क्वेश्चंस आपके टेक्निकल के और नॉन टेक के क्या होने वाले, कितने नंबर ऑफ क्वेश्चंस होने वाले, ये कुछ भी इन्होंने अभी इसमें मेंशन नहीं किया है, ठीक है। कितने मार्क्स का पेपर होगा ये भी कुछ मेंशन नहीं किया हुआ है। एग्जाम सेंटर बेटा डिटेल नोटिफिकेशन में आप देख सकते हैं, एग्जाम सेंटर उन्होंने दे रखे हैं, आपको तीन एग्जाम सेंटर भरने होंगे, जिसमें से आपको प्रेफरेंस के हिसाब से तीन भरने होंगे, उनमें से कोई एक आपको अलॉट कर दिया जाएगा, ठीक है। चलिए बच्चों, तो आपको बहुत ही बेहतरीन और बहुत ही बढ़िया तरीके से, सधे तरीके से इसकी तैयारी करनी है, ठीक है। और बढ़िया से तैयारी कीजिए बिल्कुल, और सीरीज से आप सिलेक्शन लीजिए, बार्क से लेकर सेल से लेकर आईएसआरओ से लेकर और एग्जाम से लेकर सब में एक एक करके आपका सिलेक्शन होना चाहिए लिस्ट में, क्योंकि जब सिलेक्शन शुरू होता है तो बिल्कुल एक के बाद एक दूसरे एग्जाम आपके निकलने शुरू हो जाते हैं, तो इसलिए लग जाइए सारी तैयारी में। चलिए बच्चों, thank you so much for watching this video, और जल्दी से जल्दी जाके फॉर्म भरिए और आप तैयारी में लग जाइए। चलिए, थैंक यू.